कनाडा से गेहूं के निर्यात की अच्छी गति बरकरार है। चीन सहित कई अन्य देशों की मजबूत मांग के कारण चालू मार्केटिंग सीजन में कनाडा से अब तक चौरानवे लाख टन गेहूं का निर्यात मजबूत हो चुका है, जो पिछले सीजन की समान अवधि के शिपमेंट से करीब 9 प्रतिशत ज्यादा है। अमरीकी कृषि विभाग उसडा ने अपनी हाल की रिपोर्ट में जो आंकड़ा दिया है, उससे गेहूं बाजार में मुख्यतः नरमी आने की संभावना है। केवल शीतकालीन गेहूं के बिजाई क्षेत्र में गत वर्ष के मुकाबले इस बार 6 प्रतिशत की गिरावट आने का जो अनुमान लगाया गया है, उससे बाजार को कुछ सहारा मिलने की उम्मीद है। सस्कैचवान प्रांत की राजधानी सस्काटून में गेहूं का प्लांट डिलीवरी मूल्य सीपीएसआर श्रेणी के लिए आठ डॉलर पचपन सेंट और आठ डॉलर अस्सी सेंट प्रति बसेल, पीडब्ल्यूआरएस किस्म के लिए नौ डॉलर से नौ डॉलर बीस सेंट प्रति बुशेल तथा सीडब्ल्यूएस और पीडब्ल्यूआरडब्ल्यू दोनों वैरायटी के लिए आठ डॉलर बीस सेंट प्रति बुशेल चल रहा बताया जाता है। विभिन्न महीनों की डिलीवरी पर उपरोक्त मूल्य पर आश्रित हैं। बसंतकाल से लेकर ग्रीष्मकाल तक के समय के लिए गेहूं की डिलीवरी को विशेष प्राथमिकता दी जा रही है। ड्यूरम गेहूं का भाव कुछ सुधर रहा है। अल्जीरिया तथा ट्यूनीशिया जैसे अफ्रीकी देशों द्वारा हाल ही में ड्यूरम गेहूं की खरीद के लिए जो टेंडर जारी किया गया है, उसमें कनाडा के साथ साथ मैक्सिको तथा ऑस्ट्रेलिया के निर्यातकों ने भाग लिया। सस्कैचवान प्रांत के दक्षिण पूर्वी भाग में अप्रैल जून डिलीवरी के लिए ड्यूरम गेहूं का भाव 12 डॉलर प्रति बुशेल तथा मई से जून डिलीवरी के लिए 13 डॉलर प्रति टन चल रहा है। मैक्सिको से कनाडा के निर्यातकों को गंभीर चुनौती मिलने की आशंका है, क्योंकि कहां मई से जून में निर्यात के लिए ड्यूरम गेहूं की नई फसल तैयार हो जाएगी और तब वह प्रतिस्पर्धी मूल्य पर इसका निर्यात ऑफर देने में सक्षम हो जाएगा। सस्कैचवान में ड्यूरम गेहूं का नया माल अगस्त सितंबर में आने की संभावना है, जिसका दाम ग्यारह दशमलव शून्य शून्य डॉलर प्रति बुशेल के आसपास बताया जा रहा है। ऑस्ट्रेलिया में भी ड्यूरम गेहूं का निर्यात योग्य अच्छा खासा स्टॉक मौजूद है। Bureau report, Market Times TV.